हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास विभाग में additional programme officer की वैकेंसी आई है, तो आप लोग इस वैकेंसी में कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग सेवा आयोजन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद दोस्तों आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने लॉगिन पेज आएगा। आप यहाँ पर अपनी यूजर आईडी, पासवर्ड और इस कैप्चा को फिल करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों आप लोग लॉगिन हो जाएंगे। आपको यहाँ ऊपर ऑप्शन मिलता है समस्त नौकरियाँ, आप विवरण देखें पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने जॉब सर्च का पेज आएगा। आप यहाँ शैक्षिक योग्यता में इस लिस्ट से स्नातक को सिलेक्ट करेंगे। फिर आप खोजें पर क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों आपके सामने वैकेंसी की लिस्ट ओपन हो जाएगी। आप लोग यहाँ दोस्तों इस लिस्ट में देख सकते हैं, यहाँ पर additional programme officer की वैकेंसी है जो कि ग्राम्य विकास विभाग में है। आप लोग इस वैकेंसी की अधिक डिटेल देखने के लिए साइड में रिक्ति विवरण पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने इस वैकेंसी की पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं पदनाम additional programme officer, विभाग का नाम ग्राम्य विकास विभाग, आवेदन करने की अंतिम तिथि चौदह सितंबर और यहाँ पे कुल पदों की संख्या दो है। और साथ में ही यहाँ पर शैक्षिक योग्यता में आपके पास ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है। इसके अलावा यहाँ पर इसमें बताया गया है कि स्नातकोत्तर वित्तीय प्रबंधन, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन तथा कंप्यूटर के ज्ञान की अनिवार्यता को दृष्टिगत रखते हुए M B A, M C A, M S W, B Tech, B E उपाधि को विशेष अधिमान दिया जाएगा। इसके साथ में ही इस वैकेंसी में पुरुष महिला सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपकी सैलरी है वो चौंतीस हजार एक सौ चालीस रुपया प्रति माह मिलने वाली है। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो इक्कीस वर्ष, अधिकतम आयु पैंतीस वर्ष रखी गई है। आपसे यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। इसके अलावा यह जो वैकेंसी है यह जनपद प्रतापगढ़ में आई हुई है। अगर आपको इस वैकेंसी में अप्लाई करना है तो आपको नीचे ऑप्शन मिलता है आवेदन करें, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा चुका है एप्लीकेशन सेव्ड सक्सेसफुली, हमारा इस वैकेंसी में आवेदन हो चुका है। आप ओके पर क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों आप लोगों को वेट करना है। अगर आप इस वैकेंसी के लिए शॉर्टलिस्ट होते हैं तो आपको इसकी जानकारी मेल के द्वारा दे दी जाएगी। आपको उस मेल में आपके इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डिटेल मिल जाएगी। आप दिए गए एड्रेस पर जाकर अपना इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाकर इस जॉब को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास विभाग में additional programme officer की वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।